दोस्तों शुभीमन बोल रहा हूँ, solutions back से, I hope हम लोग आप वीडियो आपको अच्छा लग रहा है और हम लोग का add-on भी आपको देखने में अच्छा लग रहा है, बहुत लोग तो खड़ी दरबही रहे हैं, तो हम लोग का चैनल को subscribe कर दीजेगा, आये के वीडियो के लिए आज हम लोग एक चीज़ लाए हैं, जो बहुत ही painful है सब के लिए, जैसे पहले तो मैं एक customization बंद कर रहा हूँ, बंद करके आपको मैं दिखा रहा हूँ, अब माल लीजे मेरा एक sell bill है, अब ये sell bill में मैं जब print करता हूँ, आप हमेशा देखेंगे, ज़्यादा item मोने से next पर चल रहता है, ये tax amount से लेकर declaration ये जो space tally occupy करके रखता है, दूसरे कारण से, तो इसको, ये space मेरे को हटा ना है, अगर मैं ये हटा देता हो, देखिएगा, मेरे item के उपर का space बढ़ जाएगा, तो कैसे, हम लोगी add-on लाए हैं, ये जो extra space है, इसको हटा देने के लिए, तो हम लोग क्या करेंगे, customization को जाके एक बर activate कर देते हैं, अब फिर से print out जाते हैं, देखिए दोस्तों, नीचे का जो extra space है, ये space आपका हट गया, और वो ही space आपका item and ledger, बोथ जगा पे आपका space बढ़ा दिया, तो क्या होगा, आपका अगर ज्यादा item होगा, तो आराम स देट भी मिल जाएगा, सारा details जो है, description box में दिया गया है, अगर आपको ये चीज अच्छा लग रहा है, तो please हम लोग को call कीजिए, और आगे का वीडियो के लिए subscribe कर दीजएगा, till now, thank you, bye